हेलो स्टुडेंट्स वेलकम तो माई चैनल इजी लर्निंग अकाउंट और आज की इस वीडियो में हम रिविजन करेंगे हमारी पार्ट टू बुक मतलब सेकेंड बुक ऑफ कंपनी अकाउंट जिसका पे पर हमारा अकाउंट एंजी का बहुत ही जल्दी दो दिन बाद ही आन चीथी यह बुक हमारी 24 मार्क्स की नजर आएगी तो 24 मार्क्स की इस बुक में हमारे मात्र दो चैप्टर है और पहला चैप्टर है हमारा शेयर कैपिटल मतलब जिसमें हम एकाउंटिंग ऑफ शेयर कैपिटल बताएंगे और दूसरा चैप्टर है हमारा एकाउंटिंग फ हमारे fix होते हैं कि हमें six six marks के वो दोनों question नजर आते ही हैं जिसमें one six marks का question हमें share का एक complete question नजर आएगा और six marks में एक question debentures का होगा जो भी six case के base के according होगा तो six case का एक based questions और एक six marks का हमारा share वाला question तो तोटल हो गए हमारे बारा नमबर 24 नमबर की book में हमारे बारा तो यहीं cover cover हो गए अब बचे हमारे remaining 12 marks तो 12 marks में हमें अच्छे से पता है कि भाई हमें चार नमबर की एक balance sheet नजर आएगी जिसमें हमें share capital का extract आने की chances रहते हैं उसमें हमसे कहते हैं कि भाई आपको share capital का extract दिखाना है तो four marks अब यहां बच्चे चले गए तो बच्चे हमारे आठ marks आठ में कम से कम चार से पांच marks की बच्चों MCQs भी आएंगे अब बचे हमारे 3 marks तो 3 marks के question में हमें जो choice जजर आ सकती है उस choice में हमें collateral debentures का consideration share का या फिर debenture का issue in consideration इसको हम other than cash भी कहते हैं यह question या फिर हमारा कोई भी एक short question जिसमें हमें four feet reissue of capital reserve में transfer वाला concept शो करना होता है तो यह हमारा complete एक division है जो हमें हमारे इस 24 marks की book का करना है तो क्यों ना division के according ही revision करें तो पहले revision करेंगे हम पहला point जो मैंने यहां पर cover किया किस नाम से balance sheet के नाम से तो balance sheet का extract अगर हमें दिखाना होगा तो हम कैसे दिखाएंगे देखेंगे हमने पहले बनाया एक चोटा सा format फिर हमने दिखाया notes to account का format notes to account का format उपर लिखा हमने balance sheet और balance sheet के bracket में हमने शो किया extract क्योंकि बच्चों हमें share capital दिखाना है तो one डालके लिखेंगे equity and liability underline करेंगे फिर one लिखेंगे share holders fund और share holders fund में हम लोग a डालके लिखा share capital तो कि केवद share capital दिखाने को बोल रहा है और उसको हमने blank चोड़ दिया फिर हमने a को दुबारा लिखा और a में लिखा हमने share capital और share capital लिखकर बच्चों अब हमारा concept शुरू हुआ जो हमें सीखना है तो सबसे पहला concept है बिटा वो है हमारा authorized capital यह वो capital होता है जो कोशन में अगर दिया हो तब भी लिखना है नहीं दिया हो तब भी इसकी पॉर्मेटिंग तो लिखनी होती है authorized capital dash at the rate of dash each अगर है तो बहुत अच्छी बाते नहीं है तब भी हम इसको लिखेंगे जरूर चाहे इसकी value blank छोड़ दे उसके बाद दूसरा होता है issued capital तो issued capital में भी हमनो dash share at the rate of dash each लिखेंगे यह हमारे normally हमारे offer जितने हमने public को offer किया और उसके बाद आ जाता है हमारा next concept जिसको हम बोलते है subscribe capital में अगर आप से question कह रहा है कि 10,000 हमारे shares है at the rate of 10 ही जो हमने issue किये इसमें हमारे कुछ share ऐसे है जो हमने payment allotment की और call की हमको नहीं मिल पाई तो जो share का payment आपको नहीं मिल पाए और वो हमने four feet किया हो लेकिन बच्चों याद रखना वो हमने review ना कर दिया हो क्योंकि एक बार कोई भी share अगर issue हो जाएंगे तो वो हमारे fully paid up में माने जाएंगे और वो हमारा payment पूरा receive होगा तो my location कह रहा है कि 10,000 हमारे 500 share एक partner के और 400 share एक partner के दोनों का payment नहीं आया तो हमने केवल पहले वाले partner के shares को four feet कर दिया for non payment of two rupees final call और four rupees का जब two का payment नहीं आया तो नहीं आया लेकिन हमने उसको four feet नहीं किया तो ऐसे question में हमें क्या करना है 500 और 400 900 दस अजार मैंसे हम पूरे 900 minus कर देंगे तो value आ जाएगी हमारे पास 9100 9100 at the rate of 10 each 9100 एक और 0 91,000 लिग देंगे फिर subscribe and not fully ना करके आप directly add करिएगा जिसका नाम है share four feet तो 500 share में जब दो का payment नहीं आया बच्चो तो हमारे 8 का payment आ गया था तो 500 को 8 से multiply करेंगे तो चारजार एड जाएगे और यहां पर भी call in area का वो portion एड कर देना जिसका पैसा हमें मिल गया तो अगर 10 में 2 का payment नहीं आया तो जाहिड सी बात है कि 8 का payment आ गया था तो 400 को भी 8 से multiply करेंगे तो 32 हमारे यहां पर आ जाएंगे सब को add करके जो value है वो उठाके हम यहां पर share capital में लिग देंगे बच्चों याद रखेगा अगर इसी question में एक और twist लगा दे कि 500 में हमने reissue कर दिये थे बाग में 400 share तो 400 जब reissue हो गए तो हमारा केवल 100 share का deduction होगा यहां पर और 400 का यह वाला तो 500 deduct करेंगे क्योंकि जो एक बार share ratio हो जाएं वो हमारे लिए कोई भी effect balance sheet में नहीं देंगे तो यह वाली गलती बिल्कुल भी मत करना एक्जाम में ठीक है तो यहां पर हमारे चार नंबर की यह balance sheet वाला concept आएगा तो वो हमारा अच्छे से cover हो जाएगा अब हम चलते हैं हमारे next concept पे तो balance sheet का अगर portion की बात करें तो हमारा चार नंबर का discussion हो गया है अब मैं आपको लेके चलती हूँ हमारे next concept पे जिसका नाम है हमारा consideration तो consideration दोनों तरीके से समझ लेते हैं in share chapter में और साथ में debenture chapter में भी तो share chapter के अभी मैं normally बात कर रही हूँ तो share में अगर आप कोई asset purchase कर रहे हैं तो entry बनेगी हमारी assets account debit to vendors account अगर आपने share issue करें है in cash और add power sorry तो entry हो जाएगी हमारी vendors account debit to share capital security premium में किये हैं number of share निकालने का formula लगा लिए ना महां पर purchase consideration upon issue per price तो इस तरह से लगाएंगे तो number of share आ जाएंगे तो अभी कोशन कैसे आता है कि जैसे हमने एक लाग के share building purchase की हमने 20,000 का payment उसको check से दे दिया तो हमारी purchase consideration कितनी आ गई 80,000 हमने जो payment किया है वो किया है 10% या फिर 20% के premium के साथ तो अगर 20% premium की बात करें और at the rate of 10 है तो 10 का 20% 2 हो गया तो इसको हम 12 से divide करेंगे तो इससे हमारे पार number of shares आ जाते हैं तो यह formula आपके काम आएगा और अच्छे से आपके portions को cover करा देगा नेक्स तिंग जो यहाँ पर add-on हो सकती है वो क्या कि हमने कोई asset purchase के साथ तर पूरा business purchase किया मतलब हमने वहाँ की liability भी ले ली तो assets account debit to vendors account to liability इसमें अगर assets वाली side debit वाली side जादा है और credit वाली side कम है बचों तो हम इसकी balancing करेंगे किस से capital reserve से और उल्टा हो जाए मतलब credit की value जादा और debit की value कम है तो good will से balance करेंगे तो इस type का भी हमें एक mcqs नजर आएगा तो हम इसको भी नजर अंदाज नहीं कर सकते अब जो next portion बता रही हूँ वह बहुत ज्यादा ही cover हो जाएगा क्योंकि उसमें एक long question 6 में आएगा ही आएगा और उसी type के हमें अगर question नजर आगए mcqs में तो कम से कम 2 question mcqs में भी वहाँ कवर होंगे तो है हमारा four feet और reissue तो four feet की entry आपको पता ही है क्या होती है share capital account debit to share four feeted account और two यहाँ पर call in area आता है मतलब वो पैसा जो हमें नहीं मिला यहाँ जो हमें मिल गया और यहाँ पर जितने share और अब तक कितनी call हुई तो कभी-कभी called up पे भी mcqs आ जाता है तो हम इसे भूलेंगे नहीं अगर यह share हमने reissue कर दिये four feet वाले तो bank account debit अगर discount में किये हैं तो share four feeted account debit to share capital account और अगर बच्चों हमने premium में किये हैं तो to security premium और दोनों में से एक होगा पार में किया है तो same value आ जाएगी और last entry हो जाएगी हमारी share four feeted account debit to capital reserve account अगर fully reissue है बच्चों share four feeted minus discount कर देंगे और अगर not fully or total share amount four feeted number of share four feeted into number of share reissued minus discount if any तो इसको follow करेंगे और answer निकालेंगे इसमें question हमसे maximum permissible discount पूछ सकता है तो value नहाएगी share यहाँ से मिल जाएगा minimum ratio पूछ सकता है तो value नहाएगी share यहाँ से मिल जाएगा number of share called up पूछ सकता है यहाँ से मिल जाएगा share four feeted यहाँ से मिलेगा बैंक में amount यह वाली fully paid up share capital discount value यहाँ पर capital reserve की value यहाँ पर तो वह हमसे इन जगाओं से कुछ mcq discuss करेंगा जिसके मैंने आप लोंको practically questions अपने प्रीवियस जो टू मन्स की live लेते उसमें कराएगा डेटेल्स में कराया बास उठाना तो आपके यह वाला portion भी cover हो जाएगा साथ में बच्चों हमारा एक long question जिस long question में याद रखना over subscription होगा तो table बना लेना पहले shares applied आएगा shares allotted आएगा application money receive उसके बास share capital share allotment share calls और last में bank मतलब rejection इसमें एक बात बताने का मन कर रहा है मालो कोशन ने share बुलाई 60,000 लेकर उनके पास 80,000 shares आ गए question कह रहा है कुछ-कुछ-कुछ shares हमने reject कर दिये हमने निल लिख दिया तो फिर यह जाहिर सी बात है कि जब निल माइनस करेंगे तो यहां साथ आएगा और जो भी remaining share है उनको five ratio fours उसको सीधा सीधा उठाएंगे five ratio fours तो इसको simplify करेंगे तो value आ जाएगी 75,000 यहां पर 15 फिल कर देंगे और इस तरीके से आप बूरी table cover करेंगे तो यहां पर आपका table वाला portion भी cover हो जाएगा यह तोड़ा twist है मुझे sample में दिखा था तो मैंने सूचा कि मैं paper moment पे आपको अच्छे से बता दू तो आपका clear हो जाए तो यहां पर बच्चों आपको पता है हमने क्या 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 discuss कर लिया हमने almost क्या क्या discuss किया है मैं आपको दिखाती हूँ जगा हमने starting की ते इस बार एक्जाम में six marks की एक long question की जगहां पर और लगा करना जगहां पर मतलब और करके question दे जहां पर शेयर तो three three marks में वो दो कोशन आ जाएं या फिर कोशन का एक long question यहां पर वो हमें मार्किंग में फोर फीट री इशू और के पर नजर आ सकता है चार नमर की हमारी balance sheet के chances रहेंगे अच्छे से balance sheet बनाना ध्यान से पढ़ना और यह बार बताओ balance sheet में marking बहुत अच्छी scoring होती क्योंकि authorized issued है उपर की formatting है तो यह कहीं न कहीं हमें score करवाते हैं तो four marks की scoring महाँ पर three marks में आपके संग दो choice होंगी एक debenture में choice होगी और एक share में जो चैप्तर अच्छा लगता हो वह अच्छे से cover कर लेना अब आते हैं बच्छों हम लोग अपने next portion पे जो हमारा six marks का debenture तो पहले में six marks का debenture discuss करूंगी उससे पहले मैं आपको बात और बताना चाहती हूँ अब बच्चे पांश समचार या पाश्मक नंबर के लाट एक्जेक्ली पाश चार या पाश नाम की नंबर के एम से की उस अब इसको एड़ करते हैं तो 10 11 12 13 14 15 17 18 19 26 23 24 24 24 24 24 यहां कवर हुए तो इससे हमें satisfaction मेरेगा कि मैं जो हमें समझाया तो हमारे तयारी का बेस मुरेगा बच्छों लाइव म आप वहां देखो एक एक टॉपिक महां पड़े हैं डीटेल में तो आपकी तयारी होगी स्मार्ट वर्क करिए लेंदी वर्क मत करिए इतना स्मार्ट वर्क करेंगे नंबर उतने ही स्मार्ट अम स्मार्ट आपको रज़र आएंगे तो चलते हैं और एक discussion और पॉइंट का क यह विद क rope beats iaद प्रीमियम प्रीमियं लोगे एक आड़ इस stabilize, यह सारे केस अगर आपको पता है तो जट-जट-से आप स्ना पर्षण करेंगे मालो कोशन कह रहा है कि कंपणी के पास already shares थे कंपणी ने और debentures लेने हैं उसके लिए कंपणी ने 75 लाग के debentures ले लिए एड पार में लिए लेकिन redeem की है 10% की according तो आप समझ गए कि यह हमारा case है fourth issue add par redeemable add premium फटाफर से fourth case की entry उठाई लिए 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 आप question कह रहा है कि जो आपने entry की है उसमें जो debentures उस पर इंटर्स बतादा दो परसेंटेज दिवेंचर की जो value वेली होगी ना face value उस पर परसेंटी लगा दिना तो इंट्रेस्ट लग जाएगा वो कह रहे हैं जो हमारा loss आया है ना उसको write-off कर दो लॉस को write-off कर देना फूर्थ केस में जब लॉस write-off करोगे ना fourth case में जब loss write-off करोगे तो हमारी entry उतर इधर की fourth case की जो entry होती है वो होती है दिवेंचर application account debit प्रीमियम और डेंशन अकाउंट डेबिट फर्सेंटे देवेंचर अकाउंट तो विससे हमने पहली एंट्री की तो बैंक अकाउंट डेवेंचर application अकाउंट उसी केस में आप loss on issue का खाता बनाएंगे बच्चों तो यहां पर तू पर्सेंटेज डिवेंचर ना आकर तो प्रीमियम और रिडेंशन लिख देना और यहां पर बाई राइट आफ करवा देंगे राइट आफ कर देंगे लॉस का खाता बना देंगे इंट्रेस दिखा देंगे सिक्स केसे शो कर देंगे तो अगर इस तरह से आप अपने काम को करेंगे तो आपको सिक्स मार्क्स अच्छे को रोंगे या फिर इसके साथ और लगा कि अगर कोश एक पर पर इसकाउंट तो यह हमारा जो केस होगा वह से करिएगा यहां पर लाइबिट भी यहां पर दिखाते हैं जब concept आता है हमारा किस चीज का business is purchase तो goodwill debit में होगी अगर assets कम है capitalism carried में balance होगा अगर हमारी carried side की value कम है last में बच्छा collateral security तो collateral का question आएगा तो आप entry लिखेंगे bank account debit to bank loan account to bank loan account यहाँ पर वो पैसा दिखाएंगे जो आपने loan लिया मालो मैंने 5 लाग का loan लिया तो 5 लाग यहाँ पर दूसरी entry हो जाएगी debenture suspense account debit to percentage debenture account मालो collateral में आपने 6 लाग का debenture दिया तो 6 लाग 6 लाग तो दो entry करिएगा अगर collateral में entry पास करने को भी आ जाए और format तो आप जानते हैं कैसे शो करना है इस तरह से शो करिएगा यहाँ पर one में आप दिखाएगा equity and liability और one डालके दिखाएगा non current liability और इसे शो करके बंद कर देना और उसके अलावा में हमें क्या करना है long term borrowing भी लिखना है यहाँ पर खाली चोड़ देना यहाँ पर long term borrowing लिखेंगे और उसके बाद 5 लाग का आपने loan लिया था आप लिखेंगे 6 lakh debentures issued और 6 lakh लिखके यहाँ पर less करेंगे हम debenture suspense तो 6 में से 6 गया निल आ गया और भार आ गया पांच लाग तो ultimate याद रखना आपको लिखना वह पैसा है जितने का आपने loan लिया है bank to bank loan में वह दिखाना है और debenture जितने में issue करें है वह debenture suspense to percentage debenture में दिखाना है इस तरह से इसको cover करेंगे मैं फिर से कह रही हूँ हमारा division 24 marks का one marks की chances है exactly कुछ भी नहीं होता बच्चों सब कुछ एक हम exhume करते हैं तो सबसे पहले तो हमारी balance sheet में priority long question shares four feet के छोटे वाले question one one marks में भी इन में cover होगा minimum ratio maximum permissible discount और इसके सासर बच्चों theory में आप लोग scanner ready करिया आपकी book में scanner दे रखे होंगे scanner को पढ़ लेंगे काफी cover हो जाएगा साथ में आप लोगों को security premium reserve की utilization पता होने चाहिए कि इसकी full utilization क्या है for issue of bonus share for writing of expenses for writing of other expenses for buyback of share और साथ में बच्चो reserve capital और capital reserve में क्या अंतर होता है तो जहां wind up and winding up दिया हो uncalled capital दिया हो answer reserve capital होगा इन दोनों में से कुछ भी ना दिया हो तो capital reserve होगा इस तरीके से अपनी अच्छी तयारी करिए कोई पी doubt आता है कमेंड करके जरूर पूछ लीजिए आपको कोई भी doubt हो उसका reply जरूर आएगा बिल्कुल भी गलती मत करना क्योंकि हमें 80 में से 80 से नीचे नमर लाने ही नहीं है बच्चो बाई बाई